I'm
हाँ, जो मैं ये वाली जो vlogging है ना, बिना कहीं जाए कर रहा हूँ और यहाँ पे कुछ कॉमन सवाल हैं उनको भी जवाब दे देता हूँ। वैसे तो आपको भी पता है कि vlogging में बाहर जाना होता है, घूमना होता है, मैं ये ख़रीद रहा, मैं वो ख़रीद रहा, मैंने ये लिया, मैंने वो लिया। तो मैंने भी कुछ लिया, मैंने ही ऑनलाइन मंगाया था। आपको कुछ समझ आ रहा है क्या है ये? अरे ये दाढ़ी बनाने वाला नहीं है भाई, ये मतलब इसकी हाँ यहाँ से दिखाता हूँ। ये बड़ी सही कमाल की चीज़ है यार। पहली बात तो मैं आपको ये बताऊँ, ये जो मैंने लगा रखा है ना अपना कैमरा, उसी पे लगा रखा है। इस पर इस पे कैमरा और आपका फ़ोन दोनों लग जाता है। एक तरह का आप इसे ट्राईपॉड बोल सकते हो, वैसे है भी, लेकिन इसमें फ़ायदा क्या है कि जब आप vlogging करोगे ना तो इसमें जो स्टैंड बनता है ना यार vlogging में, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे आपने गोप्रो पे काम कर रहा है। इतना बेहतरीन इसका वो है, मतलब फ़िलहाल मैं वहाँ से हटा के आपको दिखाऊंगा तो बड़ा अजीब लगेगा क्योंकि सेटिंग वेटिंग सब हिल जाएगी। और अभी जो हम हैं ना, थोड़ा हम शादी से आए थे और हम 3 शादी में घूम के आए हैं। तो तीनों शादी में जाके खाना तो चेक करना ही होता है, इसमें शर्माने वाली तो बात है नहीं कोई। देखिए शादी में आदमी क्यों जाता है, दूल्हा दुल्हन को आशीर्वाद देना आप व्हाट्सएप पे भी दे सकते हो, लेकिन खाना तो व्हाट्सएप पे नहीं खाया जाएगा ना, उसके लिए तो ख़ुद प्रकट होना पड़ता है। पहली शादी में मैं गया, मैंने थोड़ा सा कम खाया। सबने कहा घर में, भाई मम्मी पापा वाइफ दोनों बच्चे सब गए थे, मैं कम क्यों खा रहा है तू? मैंने कहा नहीं, दूसरी शादी बेहतरीन है, वो मतलब ज़्यादा सजावट है और वो फार्म हाउस भी बढ़िया है, वहाँ पे खाना अच्छा होगा। तो हमने पहली वाली में कम खाया और सबने थोड़ा थोड़ा सा खाया था। और पापा ने तो सिर्फ कॉफ़ी लिया कि मेरा तो मन ही नहीं है खाने का, और शादी में ज़्यादातर अवॉइड ही करते हैं वो। दूसरी में मैंने और हल्का लिया, तीसरी में ऑप्शन नहीं बचा। और तीसरी शादी का खाना इतना बेकार था, मैं सच बताऊं, इतने मन से मैं रोटी लेने गया, रोटी की शक्ल देख के ऐसा लग रहा था कि इसे खाओ कि इससे लड़ो। एक वो पिक्चर नहीं थी जिसमें था कि भाई दे दे इसे काटनी भी है। मैंने उससे कहा भाई तंदूरी रोटी में, मतलब रोटी में आटे के साथ साथ मिट्टी भी आ रही है मेरे ख्याल से, इतनी मजबूत रोटियां मत बना, रोटी खाने से सेहत बनती है, मतलब रोटी में मट्टी लपेट के खाने से नहीं बनती है। तो उसने कहा तवे ही खा लो, मैंने फिर तू तवा दे देगा खाने के लिए। और कॉफ़ी की मशीन आज की डेट में ये अब कौन लगाता है। एक तो देखिए दाल गरम थी, ठीक है, मैंने रोटी में दाल भरी, और मैं ज़्यादा ये ये पनीर वो पनीर, और मैं वेजिटेरियन हूँ प्योर, नॉन वेज की तरफ हम देखते भी नहीं हैं, मतलब मैं भी, मतलब फैमिली तो बिल्कुल नहीं, मेरे फ्रेंड सर्कल में जो कुछ हैं दोस्त वो लोग खाते हैं, लेकिन अगर मैं उनके घर जाता हूँ तो उनके घर पे भी डिनर में जब पता है कि ये आ गया प्राणी यहाँ पर, तो उनके घर पे भी वेज बनता है।
ऐसी अपनी यारी दोस्ती है। वो लोग खाते हैं लेकिन मेरे को अच्छा नहीं लगता देखना भी, मतलब खाना तो बहुत दूर की बात है। बाकी it's up to you, मैं किसी को रोकता नहीं खाने के लिए, ना खाओ खाओ, वो आपकी इच्छा है, आप कुछ भी खाओ, ठीक है। और हाँ, एक खाने से मुझे सवाल याद आया, लोग पूछते हैं कि जब हम कुछ इस तरह से नॉनवेज वगैरह खाते हैं तो क्या हम ईश्वर की पूजा कर सकते हैं? भगवान आपकी आस्था देखते हैं, आपका व्यंजन नहीं देखते। इतनी बात अगर आपकी समझ आए तो मच बेटर है। और फिर उस शादी में जैसे तैसे करके हम निकले। वो जो बदतमीज़ कॉफ़ी मशीन थी ना, उसने इतनी तेज़ छींक मारी जिसकी वजह से दाल गिर गई। और मेरी फेवरेट ब्लैक शर्ट थी जिस पे पीली पीली दाल गिरी हुई, और हर किसी को बता रहा हूँ ये दाल है, ये दाल है, समझ रहे हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं लोग शादी में अपने आप मानने लग जाते हैं, अच्छा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा चल रहा है ये कहीं प्रोग्राम, अरे भाई दूर दूर तक कोई प्रोग्राम नहीं होता अपना वैसा। लेकिन दाल भी गिरी थी तो लोगों को लग रहा होगा शायद ज़्यादा हो गई, उसकी वजह से वॉमिटिंग हो गई, उल्टी हो गई, अरे भैया दाल है। लेकिन कोई समझे तो समझे, ना समझे तो ना समझे। मैं ये Vlog क्यों बना रहा हूँ, ये इसलिए बना रहा हूँ, इसके 3 कारण हैं। पहला तो ये कि मैं सोच रहा हूँ आपको डेली अपडेट दूँ कि आज क्या हुआ था, आज मैं कहाँ गया था, क्या किया था, ठीक है। और दूसरा, अपन को ना मतलब स्टोरी सुनाना आता है, क्योंकि हम जिस फील्ड से हैं, और मतलब मैं मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूँ, मैं रेडियो इंडस्ट्री से भी हूँ, और ये जो आप एड्स वगैरह सुनते हो, कमर्शियल एड्स वगैरह, उसमें भी आवाज़ जा चुकी है और जा ही रही है। रेडियो तो आप जानते ही हैं कि आपको पता है नहीं है, मैं rjnitinchacha वैसे ही नहीं लगाता, ठीक है। रेडियो का ऐसा नहीं है कि मुझे आर भी नहीं आता, भगवान की दया से। खैर वो भी बताएंगे कभी। फ़िलहाल ये वाला Vlog जो है ये आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कभी भी आप किसी शादी में जाते हैं, क्योंकि अभी फ़िलहाल सीज़न है, और जिस दिन आपको 2 शादी में जाना है तो दोनों में से जो पहली वाली शादी है उसमें ठूस ठूस के खा लेना। देखो दूल्हा दुल्हन का आप बाद में फेसबुक पर देख लो कैसी फ़ोटो आई है, कौन कौन रिश्तेदार आए, लेकिन खाने का क्या मेन मतलब हमारा किससे है, शादी में हम क्यों आए हैं, खाना खाने आए हैं। आप 100 रुपये, 101 रुपये, 1100, 11,000 कुछ भी जो भी दे रहे हो भाई उसे वसूलो। 101 दे रहे हो तो कम से कम 3 या 4 प्लेट तो खाना खा के जाओगे। क्या कह रहे हो नितिन, तो भुक्कड़ है, भुक्कड़ नहीं, आप अपनी शादी में बुलाओ, मुझे सच्ची में आपसे कोई मतलब ही नहीं रहेगा। मैं अपने दोस्तों की शादी में जाता हूँ, इनफैक्ट मैं अपनी कज़न की भी शादी में गया हूँ भाई। अगर हमारी दीदी की शादी है, बहन की शादी है, ठीक है, कज़न की शादी है, सुबह से हम रात तक वहाँ काम कर रहे हैं, कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन जब प्रोग्राम है कि जैसे अब फेरे हो रहे हैं तो भैया उस टाइम ठूस ठूस के खा लो, सच्ची बता रहा हूँ। मतलब ज़रूरी है ये तो मतलब है। और ये जो लोग जाके सिर्फ चाट पकौड़ी, टिक्की, पाव भाजी और ये चीले वीले में थोड़े संतुष्ट हो जाते हैं ना, भाई साहब इसे तो ये मानिए कि मतलब ये एक तरह का ऐसा स्टार्टर है कि आपकी भूख को तेज़ करने के लिए होना चाहिए, पेट भरने के लिए नहीं। मतलब आप, मैं कहूँ 3-4 पिज़्ज़ा खा जाओ, वो 5-6 आप पाव भाजी खा जाओ, लेकिन उसके बाद कम से कम 4-6 रोटी भी पेल जाओ, 2-4 डोसे भी खा जाओ। और हाँ, ओहो, जिस शादी में गुलाब जामुन और आपकी वो होती है ना जलेबी, थोड़ी सी जगह पेट में बचा के रखो और 5-6 गुलाब जामुन खा जाओ। मैं तो कह रहा हूँ, आज जिस शादी में मैं गया था भाई साहब, कॉफ़ी के साथ गुलाब जामुन कौन लेता है? आपके भाई ने लिए। स्वाद थे भाई। कॉफ़ी तो, कॉफ़ी की मशीन जो बदतमीज़ अजीब अजीब सी गालियाँ दे रही थी ना, मैं भाई सच में दिल से बद्दुआ निकली उस मशीन के लिए, मशीन फूक गई। जब मैं निकला था शादी से तब भी उसकी तार में प्लग व्लग लगा रहे थे वो लोग। बस दिल से बद्दुआ दी मैंने उस कॉफ़ी मशीन को कि तूने मेरी फेवरेट शर्ट बेकार करी है, ब्लैक कलर की क्या शर्ट थी, आपको दिखाऊंगा किसी दिन। अभी तो ड्राई क्लीन पे जाएगी, अभी टंगी पड़ी है बेचारी, वरना उसकी इज्जत ऐसी थी कि उतारते के साथ ही वो पैक हो जाती थी, सूट के साथ लगा दी जाती थी। आज की डेट में खूंटी पे टंगी खड़ी है, क्यों? क्योंकि उस पर दाल गिर गई है। मतलब आप मेरा दर्द, अच्छा आपकी भी तो कोई फेवरेट ड्रेस ऐसी रही होगी जिस पे कभी कुछ गिर जाए, बड़ा अफसोस होता है कि इससे तो हमारी खाल पे गिर जाती, हमारे बदन पे गिर जाती दाल, लेकिन नहीं, गिरी तो शर्ट पे गिरी, वो भी ब्लैक पे। बहुत बेहतरीन, मतलब वो ब्लैक ब्लैक वैसा ब्लैक नहीं है जैसे कि आ, मैं जो जितनी भी ये गर्ल्स लोग देख रही हैं, नमस्ते, हम बॉयज़ का क्या होता है, पिंक पिंक होता है, ब्लू ब्लू होता है। इनके पास पिंक में भी 10 ऑप्शन होते हैं। ये लाइट पिंक है, ये डार्क पिंक है, ये थोड़ा सा लाइट पिंक है, ये हल्का सा डार्क पिंक है, ये पिंक में हल्का सा ब्लू शेड है, तो इनके पास 10 होते हैं। ऐसे ही मेरे को ये जो शर्ट है ना, ये मतलब जो वहाँ सेल्स गर्ल थी जिससे मैंने लिया शर्ट, उसने इस शर्ट को बताया, जो मैं आपको दिखाऊंगा कभी या नेक्स्ट ब्लॉग में कोशिश करूँगा पहन के आने की, कि नॉर्मल ब्लैक नहीं है सर, ये पता नहीं कौन सा क्या शब्द बोला था, मैं तो भूल भी गया, लिख के रखना चाहिए था। ये वो वाला ब्लैक है, आसानी से नहीं मिलता है। मैंने फिर तुझे कैसे मिल गया, तू अफ्रीका के जंगलों में से निकाल के लाई है इस कमीज़ को? कहती नहीं ऐसी बात नहीं है, ये बहुत ही मतलब रेयर पीस है। मैंने रेयर है तो मेरे माथे पे लिखा था कि मैं यही लूँगा। अरे मैं लेने तो कुछ और आया था, अच्छी लगी तो पूछ लिया। ये तो वो वाली बात हो गई, आप घुसे हैं सबसे पहले, आप ही लकी कस्टमर हैं, क्योंकि सुबह से कोई आया ही नहीं था। लेकिन फिर भी जो भी है, शर्ट तो महंगी ले ली थी, लेकिन मुझे अच्छी लगी, पसंद आई। और एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था कि vlogging में मैं हर बार आपसे पूछता हूँ कि मुझे कुछ सिखाओ, बताओ, और मेरे को जो आता है ना वो मैं आपको दूसरे चैनल पे दिखा ही रहा हूँ, ठीक है। लेकिन यहाँ भी ऐसा नहीं है कि हम पीछे रह जाएंगे, हम आपके साथ मिल के आगे बढ़ेंगे। तो मैं रोज़ कुछ ना कुछ जो हो रहा होगा अपडेट कर दूंगा आपको।
प्लस आपके दिमाग में कुछ भी आता है कि नितिन ये करो, नितिन वो करो, ऐसा कर सकते हैं, तो मुझे बताना ज़रूर, ठीक है? क्योंकि मेरा अकेले का चैनल नहीं होता है, आपको भी पता है, ये हमारा चैनल है। मैं कभी भी आके यूट्यूब पे जो बाकी लोग जैसे करते हैं, मुझे पता नहीं कैसे बोल लेते हैं, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे, मेरा चैनल, अरे मेरे, अबे तेरा चैनल, तेरा चैनल, अगर तेरे को कोई देखेगा ही नहीं तो काय का तेरा चैनल? अरे भाई जिस लोगों की वजह से तुम हो उनको तो सम्मान दे दो। किसी के 5 लाख सब्सक्राइबर हो गए, मेरा चैनल, स्वागत मेरे चैनल पे, घर लेके जाएगा इस चैनल को अगर सारे स्वागत कहीं और करवा लेंगे। सोचने वाली बात है। खैर मैं तो हर बार ये बोलता हूँ कि स्वागत है आपका आपके खुद के यूट्यूब चैनल पर। मैंने किसी भी एक वीडियो में अपना या मेरा बोला हो तो मुझे बता देना, भाई मेरा है ही नहीं, हम सबका है। मैं आपसे राय मांग रहा हूँ और राय आपने देनी है। बाकी अभी कितनी, कितनी देर हो गई, 10 मिनट की बातचीत हो गई। आप बहुत सारे लोग बोल रहे होगे कि नितिन भाई धीरे धीरे क्यों बोल रहा है। सब लोग आए भाई शादी से, मैंने तो गाड़ी पार्क करके इधर आ गया आपसे बातचीत करने, सब सो रहे हैं। अगर तेज़ तेज़ बोलूँगा तो ब्लॉगिंग का मेरा हो जाएगा मामला, समझदार को इशारा काफ़ी। और हाँ, ये आप लेना, इसके अंदर बहुत ऑप्शन है। ये कोई प्रोडक्ट का मैं कोई यहाँ से यार रिव्यू नहीं कर रहा, बस ये ख़रीदा था, आज आया था तो आपको बता दिया। आपको लेना ले, नहीं लेना ना लें। लेकिन अगर आप भी ट्राईपॉड देख रहे हैं छोटा सा, मतलब ऑनलाइन क्लासेस वगैरह के लिए, तो दिस इज़ क्वाइट गुड. मतलब आप एक बार ट्राई कर सकते हो मार्केट में, वरना तो ढाई तीन सौ रुपये वाले कैसे कैसे आते हैं ना, उनको एक बार खींचे दो डंडी। एक बार मैंने गलती से मंगा लिया था, उस पर अपना कैमरा लगाया, डंडी खींची, और मेरे स्टूडियो में नीचे कारपेट है, ओ भाई साहब मेरे कैमरे का वजन उससे ज़्यादा निकला ट्राईपॉड से, और टावर गिर गई। वो तो बच गया भाई लेंस वेंस, वरना साढ़े तीन सौ का तो ये था, क्या नाम है आपका, ट्राईपॉड, और कैमरा तो लेंस भी हाँ बच गया भाई। फिर उस ट्राईपॉड की एक डंडी इधर चली गई, एक डंडी उधर चली गई, 3 टांग थी, एक टांग रह गई, 2 टांग विभाजित हो गई बीच में से, और वो जो एक टांग है वो अभी भी काम आती है। पूछोगे किसके, उस पर मैंने आगे कपड़ा लगा दिया है, जाले वाले साफ़ करने के काम आ जाती है। हर चीज़ को इस्तेमाल करना शुरू करो, ठीक है। कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होती, कुछ भी वेस्ट नहीं होता। कुछ भी ख़राब होता है तो सोचो कि इससे और क्या बन सकता है। फिर मैं बोले जा रहा हूँ, ऐसा ही होता है क्या ब्लॉगिंग में? अपने को जब आता ही नहीं है तो अपने को तो बस बैठ के आपसे बातचीत करनी है। बहुत सारी बातें कर ली, बाकी thank you so much for watching. मुलाकात करूँगा आपसे एक अगले व्लॉग में। मेरा नाम नितिन है। आपको यहाँ पर आने के लिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और शादी में जाएँ तो ठूस ठूस के खाएँ। दूल्हा दुल्हन को तो आप फेसबुक पे भी देख लेंगे, व्हाट्सएप पे भी देख लेंगे, इट्स ओके, कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी क्या टाइम हो गया, 1 बज रहा है भाई, अगर आपको घड़ी दिख रही हो तो 1 बज रहा है और मैं आपसे बातचीत कर रहा हूँ यार। Okay bye, like share subscribe कर देना, आपका खुद का चैनल है।